So hello and welcome guys, तो कैसे हैं आप सभी लोग। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं यहाँ पर जिन cricket games के बारे में, तो उनका साइज़ होने वाला है 100 MB से 200 MB। तो दोस्तों सभी गेम्स काफ़ी कमाल के होने वाले हैं, काफ़ी अच्छे से मैंने यहाँ पर लिस्ट को सेट करा है और इसमें आप लोगों को सब बढ़िया ही गेम देखने को मिलेंगे। अगर आप लोगों को और भी गेम्स चाहिए तो आप लोग मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जा सकते हैं और वहाँ पर आप लोगों को cricket games वाले सेक्शन में जा कर के cricket games से रिलेटेड और भी वीडियो को जा कर के आप लोग एंजॉय कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आज की गेम्स आप लोग को पसंद आए, क्योंकि सभी गेम्स कम एमबी के होने वाले हैं, तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा और साथ ही में अगर चैनल में न्यू है ना तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। So let's get start our new video और बात करेंगे हम लोग आज की इस वीडियो में सभी गेम्स के बारे में। जो फर्स्ट गेम है उसका नाम है यहाँ पर आप लोग का एपिक क्रिकेट। जो एपिक क्रिकेट है ना वो गेम काफ़ी कमाल का है, क्योंकि आप लोगों को इसमें काफ़ी एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलते हैं और यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी सारे टूर्नामेंट्स वगैरह, क्विक मैचेस यहाँ पर आप, और आप लोग लाइव इवेंट और टेस्ट मैचेस और यहाँ पर वर्ल्ड टेस्ट सीरीज़ और काफ़ी सारे यहाँ पर आप लोग को फ्री टूर्नामेंट्स भी देखने को मिलते हैं। जैसे जैसे आप लोग अपना लेवल अप करते जाएंगे आप लोग काफ़ी सारे यहाँ पर टूर्नामेंट्स खुल जाएंगे। तो दोस्तों काफ़ी सारी चीज़ें हैं इस गेम में और आप लोगों को ना इस गेम में हिंदी कमेंट्री भी देखने को मिल रही है, जो कि इस गेम की काफ़ी अच्छी बात है। तो दोस्तों इसमें आपको टूर्नामेंट के साथ साथ काफ़ी एक्स्ट्रा फीचर्स भी आप लोगों को गेम के अंदर देखने को मिलेंगे। आप लोगों के पास काफ़ी सारे गेम फीचर्स रहेंगे, आप लोग अपनी जर्सी वगैरह भी चेंज कर पाएंगे और गेम के जो ग्राफिक्स वगैरह हैं वो भी काफ़ी अच्छे हैं। गेम में ज़्यादा ग्लिचेस वगैरह नहीं है, गेम काफ़ी स्मूथली रन करता है और गेम के आप लोग एक्स्ट्रा फीचर्स तो देख ही पा रहे होंगे। गेम के जो कंट्रोल्स वगैरह हैं वो भी काफ़ी आसान हैं। और अगर बात करें इस गेम के साइज़ के बारे में तो ये गेम अराउंड 160 MB के आप लोगों को प्ले स्टोर में देखने को मिल जाएगा। सो नेक्स्ट गेम है यहाँ पर RVC cricket game. तो इस गेम में भी आपको काफ़ी सारे फीचर्स देखने को मिलते हैं, क्विक मैचेस से लेकर के इसमें काफ़ी सारे टूर्नामेंट्स वगैरह भी हैं। तो दोस्तों यहाँ पर अभी काफ़ी सारे टूर्नामेंट्स अनलॉक हैं और वो 56 डेज़ बाद आप लोगों को खुल जाएंगे। तो अभी आप लोग को इंतज़ार करना पड़ेगा। और गेम में काफ़ी जल्दी जल्दी न्यू न्यू अपडेट आ रहे हैं, जिसमें गेम के ग्राफिक्स वगैरह को भी अपडेट करा गया है। तो दोस्तों इस गेम को मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में भी कवर करा था, पर यहाँ पर और भी काफ़ी सारे न्यू अपडेट्स आए हैं गेम के अंदर, जिसमें कि गेम के ग्राफिक्स वगैरह को भी इम्प्रूव करा गया है और गेम में जो बग्स वगैरह हो रहे थे, जो ग्लिच आ रहे थे, उनको भी यहाँ पर फिक्स करा गया है। सो अब इस गेम का जो साइज़ है वो 200 MB के अराउंड पहुँच चुका है। सो नेक्स्ट यहाँ पर बात करते हैं थर्ड गेम की। जो थर्ड गेम जो है वो ऑनलाइन मल्टीप्लेयर गेम है। तो दोस्तों इस गेम को प्ले करने के बाद मुझे काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया, क्योंकि इसमें आप लोग अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ भी प्ले कर सकते हैं और साथ ही में आप लोग ऑनलाइन फ्रेंड्स बना सकते हैं इसमें और ऑनलाइन प्लेयर्स के साथ यहाँ पर प्ले कर सकते हैं। तो दोस्तों ऑनलाइन प्लेयर के साथ प्ले करने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है और यहाँ पर आप लोगों को काफ़ी सारी जर्सी ऑप्शन भी देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों आप लोग रूम वगैरह भी बना सकते हैं और अपने फ्रेंड के साथ खेल सकते हैं और यहाँ पर एक आपको अनरैंक्ड और एक रैंक्ड का ऑप्शन मिलता है, जिसमें आप लोग को अपने कॉइन्स के साथ यहाँ पर प्ले करना होता है। तो दोस्तों जब आप लोग अननोन प्लेयर्स के साथ यहाँ पर मैच खेलते हैं ना, और उसके बाद जब विन करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। मैंने भी प्ले किया और मुझे काफ़ी अच्छे लगे यहाँ पर प्ले करने के बाद इस गेम को मैंने काफ़ी ज़्यादा इन्जॉय किया, क्योंकि इस गेम के ग्राफिक्स भी काफ़ी अच्छे थे और मज़ा भी काफ़ी ज़्यादा आया। तो दोस्तों मैं भी आप लोगों को ये गेम सजेस्ट करता हूँ, क्योंकि मुझे भी इस गेम को प्ले करने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आया। इस गेम का जो साइज़ है वो आप लोग को अप्रॉक्सीमेट 160 सिक्सटी के आसपास देखने को मिलेगा। सो नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पर अपने नेक्स्ट गेम की, जिसका नाम है सीजीएल गॉड क्रिकेट लीग। तो दोस्तों ये वाला जो गेम है ना, इसमें आपको काफ़ी सारे फ्री टूर्नामेंट्स भी देखने को मिलेंगे, पर इसमें आप लोगों को कमेंट्री जो है वो इंग्लिश देखने को मिलेगी। और यहाँ पर कमेंट्री इतनी खास नहीं है, पर यहाँ पर आप लोगों को टूर्नामेंट काफ़ी सारे देखने को मिलेंगे और इसमें आपको काफ़ी सारे यहाँ पर अलग अलग चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो आप लोग अपने यहाँ पर जो जो टीम है उसको सेलेक्ट कर पाएंगे और जितनी अच्छी टीम आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे और जितनी अच्छी पावर होगी उनके पास, तो मैच में आप लोगों की वो काम आएगी। और यहाँ पर गेम के ग्राफिक्स भी काफ़ी अच्छे हैं और आप लोगों को लाइव इवेंट वगैरह भी आप लोगों को इस गेम के अंदर देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों काफ़ी सारे यहाँ पर लीग वगैरह भी आप लोगों को इस गेम में देखने को मिलेंगी और आप लोग इस गेम को ऑनलाइन भी प्ले कर पाएंगे अपने फ्रेंड्स के साथ। इस गेम को जो ग्राफिक्स वगैरह है वो तो काफ़ी अच्छे हैं, पर यहाँ पर जो कंट्रोल्स वगैरह हैं वो काफ़ी बेकार हैं, तो वो मुझे नहीं अच्छे लगे और उनमें यहाँ पर प्ले करने में भी इतना ज़्यादा मज़ा नहीं आया। सो मैं तो आप लोगों को ये गेम ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूँगा। इस गेम का जो साइज़ है वो अप्रॉक्सीमेट यहाँ पर 150 फिफ्टी एम बी के अराउंड है। सो बात कर लेते हैं अपने लास्ट गेम की। तो लास्ट गेम यहाँ पर है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग को सभी गेम टी ट्वेंटी में देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर ज़्यादा टूर्नामेंट्स तो नहीं है, पर यहाँ पर एक टूर्नामेंट्स है, उसके ग्राफिक्स वगैरह भी अच्छे हैं और यहाँ पर जो गेम का साइज़ है वो काफ़ी ज़्यादा कम है और गेम के साइज़ के हिसाब से ग्राफिक्स वगैरह काफ़ी बेटर हैं और यहाँ पर आप लोगों को कंट्रोल्स वगैरह में भी कोई दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। पर गेम में ज़्यादा एक्स्ट्रा फीचर्स आप लोगों को देखने को नहीं मिले हैं। और अगर आप लोगों के पास एक बहुत ही कम लो एंड डिवाइस है जिसमें आप लोग ज़्यादा बड़े गेम क्रिकेट गेम नहीं प्ले कर पाते हैं, तो ये गेम आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित हो सकता है, क्योंकि इस गेम का जो साइज़ है वो अराउंड एट्टी एम बी और एट्टी एम बी में आपको काफ़ी ज़बरदस्त ग्राफिक्स देखने को मिलते हैं, जिसके लिए आपको काफ़ी अच्छा डिवाइस भी नहीं चाहिए। सो उम्मीद है कि गेम आप लोगों को काफ़ी पसंद आए होंगे। अगर गेम पसंद आए हो तो वीडियो को एक लाइक तो कर ही दीजिएगा और साथ ही में चैनल में न्यू है ना तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक भी मिल जाएगा और सभी गेम्स के लिंक भी आप लोगों को मेरे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। सो आज के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।